Vivek Bindra Bada Business Pvt Ltd के CEO और Founder हैं और वो जाने माने ऑथर, motivational speaker, कॉरपोरेट ट्रेनर और बिजनेस कोच भी है। पिछले कई दिनों से विवेक बिंद्रा का एक दूसरे पॉपुलर यूट्यूबर और मोटिवेशनल स्पीकर Sandeep Maheshwari के साथ विवाद चल रहा है। दोनों के बीच वार पलटवार जारी है। इस बीच एक और खबर आई कि विवेक बिंद्रा के खिलाफ पत्नी के साथ मारपीट का मामला दर्ज कराया गया है। मतलब एक विवाद चल ही रहा था और एक और विवाद सामने आ गया। तो क्या है नया विवाद, चलिए जानते हैं। 22 दिसंबर को खबर आई कि विवेक बिंद्रा के खिलाफ गौतम बुद्ध नगर में FIR दर्ज हो रखी है। 9 दिसंबर को विवेक बिंद्रा के खिलाफ उनके साले वैभव क्वात्रा ने गौतम बुद्ध नगर के सेक्टर 126 थाने में शिकायत दी। आरोप लगाया कि विवेक बिंद्रा ने पत्नी के साथ गाली गलौज कर काफी मारपीट की। शिकायत के बाद विवेक बिंद्रा के खिलाफ 14 दिसंबर को FIR दर्ज की गई। शिकायतकर्ता के मुताबिक उनकी बहन यानिका की शादी 6 दिसंबर 2023 को विवेक बिंद्रा के साथ हुई थी। अगले दिन 7 दिसंबर की सुबह विवेक बिंद्रा की अपनी मां से बहस हो रही थी। इस दौरान उनकी बहन ने बीच बचाव किया तो विवेक बिंद्रा ने मारपीट की। शिकायत में कहा गया है कि इस मारपीट से यानिका को काफी चोटें आई हैं, उन्हें कान से सुनाई नहीं दे रहा है, सिर पर घाव है जिसका इलाज चल रहा है। पुलिस ने कहा है कि इस मामले में जांच कर कार्रवाई की जाएगी। इसके साथ ही विवेक बिंद्रा का वीडियो भी सामने आया है जिसमें वो सोसाइटी के गेट पर पत्नी के साथ नोकझोंक करते दिख रहे हैं। वीडियो सामने आते ही वायरल होने लगा। विवेक बिंद्रा एक बड़े बिजनेस के CEO हैं। उनकी कंपनी का नाम Bada Business Private Limited है। ये कंपनी लोगों को एंटरप्रेन्योरशिप और व्यापारिक लोगों को ट्रेनिंग और सलाह देती है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस कंपनी का टर्नओवर करीब 50 करोड़ रुपए का है। ऑफिशियल डेटा अभी तक कभी सामने नहीं आया। उनके यूट्यूब पर 21.4 मिलियन यानी कि करीब 2 करोड़ से ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। ये है उनकी दूसरी पत्नी का मामला। उनकी पहली पत्नी गीतिका सब्रवाल से भी उनका विवाद चल रहा है। दोनों के बीच का विवाद कोर्ट में विचाराधीन है। फरीदाबाद के ओमेक्स हाइट्स सोसाइटी में रहने वाली गीतिका बिंद्रा ने फरीदाबाद सेंट्रल थाना में पति के विवाद के बाद शिकायत दर्ज कराई थी। इस शिकायत में ये कहा गया था कि पति विवेक बिंद्रा के साथ उनका कई सालों से विवाद चल रहा है। गीतिका ने विवेक से खुद की जान को खतरा भी बताया था। कोर्ट में उनके बीच तलाक का केस चल रहा है। इस केस में उन्होंने विवेक बिंद्रा से गुजारा भत्ता की मांग भी की है। उन दोनों का एक बेटा भी है। पहली पत्नी से विवाद के बाद विवेक ने यानिका से दूसरी शादी की थी। अब उनकी हाल ही में जो दूसरी कंट्रोवर्सी Sandeep Maheshwari से चल रही है, अगर उसकी बात करें तो अपने यूट्यूब चैनल पर 11 दिसंबर को बिग स्कैम एक्सपोज्ड नाम से एक वीडियो डाला था Sandeep Maheshwari ने। वीडियो में Sandeep Maheshwari दो लड़कों से बात करते दिखते हैं। वो कहते हैं कि दोनों लड़कों ने एक बड़े यूट्यूबर का कोर्स खरीदा था, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। वो बिजनेसमैन की जगह सेल्समैन बना रहे हैं। वीडियो में एक लड़के ने बताया कि उसने कोर्स पचास हजार रुपए में लिया। दूसरे ने बताया कि उसने पैंतीस हजार रुपए में कोर्स लिया था। लड़कों ने कहा है कि उन्हें वो आगे और लोगों को बेचने के लिए कहा जाता है।
ये एक तरह से मल्टी लेवल मार्केटिंग है। इस पर Sandeep Maheshwari हैरानी जताते हैं और कहते हैं कि ये बड़ा स्कैम है, इसे रोका जाना चाहिए। इसके अगले दिन Sandeep Maheshwari अपनी यूट्यूब कम्युनिटी पर एक पोस्ट करते हैं। उन पर वो वीडियो चैनल से हटाने का दबाव डाला जा रहा है, लेकिन वो वीडियो नहीं हटाएंगे। एक और पोस्ट में Sandeep Maheshwari आरोप लगाते हैं कि विवेक बिंद्रा ने उनकी लीगल टीम को धमकी दी है और उनके घर पर अपने कर्मचारियों को भेजा है। Sandeep Maheshwari के पोस्ट के बाद विवेक बिंद्रा ने भी यूट्यूब कम्युनिटी पर पोस्ट किया। उन्होंने लिखा, संदीप भाई, मैंने आपका latest video big scam exposed देखा है, क्योंकि आपने कंफर्म किया है कि ये मुझसे और मेरी कंपनी से रिलेटेड है, तो मुझे लगता है कि मुझे अपनी ऑफिशियल आईडी पर इस पर खुलकर चर्चा करनी चाहिए ताकि दर्शकों के मन में कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। विवेक बिंद्रा आगे लिखते हैं कि वो एक बार Sandeep Maheshwari के शो में आ चुके हैं और दोबारा भी आने के लिए तैयार हैं। Vivek Bindra Sandeep Maheshwari को खुली चुनौती देते हैं। Sandeep Maheshwari के घर अपने कर्मचारियों को भेजने का जवाब देते हुए विवेक बिंद्रा ने लिखा कि आपने मेरा नंबर ब्लॉक कर दिया, मुझसे बात करने की अपील पर आपने गौर नहीं किया, आपने मेरे बारे में 5000 पॉजिटिव कमेंट्स डिलीट कर दिए। ये सच है कि मेरे डायरेक्टर और चीफ ऑफ स्टाफ आपके घर गए थे और इसकी वजह आपसे बात करने के लिए अपॉइंटमेंट थी। दोनों मोटिवेशनल स्पीकर्स के बीच में ये आरोप प्रत्यारोप जारी है, जिसकी सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा चर्चा भी हो रही है। अब नया मामला उनकी वाइफ को लेकर आया, जो हमने आपको इस वीडियो में बताया। ऑल्दो हम लोग ट्राई कर रहे हैं कि इस मामले पर विवेक बिंद्रा का क्या कहना है, हम उनसे लगातार बातचीत भी कर रहे हैं। तो ये थे विवेक बिंद्रा के हाल ही की दो कंट्रोवर्सी, जो उनकी एक वाइफ को लेकर है और एक Sandeep Maheshwari को लेकर है। ऑल्दो GoodReturns लगातार ट्राई कर रहा है विवेक बिंद्रा से बातचीत करने की कि उनका इस पूरे मामले पर क्या कुछ कहना है। वीडियो में इतना ही। आपको जानकारी कैसी लगी और आपका क्या मानना है कॉमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो GoodReturns के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।